हिंदुस्तान के घरों में ऐसा अक्सर देखा जाता है कि माहें किसी रेंडम छीजों को लेकर परिशान हो जाती है माओ की ये बेचानी solution नहीं मांगती ना बस मांगती है solution पर बाते क्योंकि ये बाते ही है जो किस्से बन जाती है और जमा हो जाती है किस्सों के गुल्लक में गुल्लक सीजन 3 TVF का एक और masterpiece creation जो सोने लिव पर रिलीज हुआ है हाँ इसमें कोई चौकाने वाले visual effects नहीं है लेकिन हर middle class इंसान की जिन्दगी के visual जरूर से है हाँ इसमें कोई जवरदस्ट actions नहीं है लेकिन middle class इंसान अपनी जिन्दगी में कैसे कैसे हालातों में कैसे कैसे actions लेता है या फिर कैसे कैसे actions लेने पर मजबूर होता है उसका real presentation ज़रूर है वैसे अगर आपने गुलग season 1 और season 2 देखा होगा तो आप जानते ही होगे संतोज जी, अनू की मम्मी, अनू, अमान और हाँ, किस्सों से भरा हुआ गुलग बस यही है इस series की star cast जिनका performance और screen presence इतना natural और real है कि आप खो जाओगे इनकी कहानी में, ना, sorry, कहानी में नहीं, किस्सों में फर्क होता है कहानी और किस्सों में फर्क होता है, क्या फर्क होता है यह आप series देखोगे, समझ जाओगे देखो ऐसे गुलग का हर किरदार जबर दसते, लेकिन भाई, मेरा favorite character है अमन का बंदे का जो timing है ना, comedy का, super series का VGM आपके दिल को चूता रहेगा, बीच-बीच में छोटे-छोटे टुकडे आएंगे, song के वो आपकी emotions को रफदार देंगे, और best part according to me वो है voice-overs, हर episode का जो voice-over होगा ना, वो आपको उसके moral को इतना आसानी से explain करेगा कि आप कभी रो पड़ोगे, कभी आपको हसी आएगी, कभी आप सोचने पर मजबूर हो जाओगे, और कसम से last episode के अंदर मेरे आँख में आसू आ गए थे, क्योंकि कि मेरे पापा, चलो छोड़ो, आप देखना आप समझ जाओगे, फिर आपको मज़ा नहीं आएगा overall worth watching content है, कम budget के अंदर, सिर्फ और सिर्फ concept, performance, direction और presentation के जरिए बड़ा धमागा करना, उसका perfect example है, गुल्लक सेजन 3, अगर आपने देख ली है, तो आपको कैसी लगी, जरूर से बताना, see you soon in next video, bye take care and जय हिंद